Park view city block A कब लॉन्च हुआ, इसमें इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है, किस साइज़ के प्लॉट्स अवेलेबल हैं और उन प्लॉट्स की प्राइसेस क्या हैं। और अगर आप कंपैरिजन करें इस्लामाबाद की दूसरी सोसाइटी से या इस्लामाबाद की दूसरी विसिनिटी से, जिस तरह से पार्क व्यू सिटी की विसिनिटी है, तो वहाँ पे आपको प्लॉट्स की प्राइसेस क्या मिलती हैं, आज की वीडियो में हम डिटेल से ये डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कि park view city block A को लॉन्च किया गया था बैक इन 2018 2019 और पार्क व्यू सिटी जो स्टार्ट हुआ था जिस ब्लॉक से, that was block A and block B. Block B A में अगर बात करें टोटल इन्वेंट्री के कितने प्लॉट्स बनते हैं, तो Block A में टोटल 123 प्लॉट्स बनते हैं। और इनमें अगर साइजेस की बात करें तो टोटल इसमें जो प्लॉट बनते हैं 30 साइज़ के प्लॉट हैं, यानी कि यहाँ पे पाँच मरला के प्लॉट हैं, यहाँ पे सात मरला के प्लॉट हैं और यहाँ पे दस मरला के प्लॉट हैं। सबसे अच्छी बात यह कि पार्क व्यू सिटी की विसिनिटी आपको सबसे अच्छी, यानी रावलपिंडी इस्लामाबाद में अगर आप किसी भी सोसाइटी को कंपेयर करें स्पेसिफिकली इन इस्लामाबाद डाउनटाउन, यानी जीरो पॉइंट से विसिनिटी में, या अगर आप देखें ब्लू एरिया की विसिनिटी में, तो सबसे अच्छी लैंडस्केप वाली जो सोसाइटी है उसका नाम है पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद, जो कि आपको फुटेज से अंदाज़ा भी हो रहा होगा कि चारों तरफ यानी 360 डिग्री के व्यू में अगर आप देखें तो आपको पहाड़ों का व्यू मिलता है, जो कि आपको किसी भी और सोसाइटी से इस तरह का व्यू नहीं मिलता इस्लामाबाद के डोमेन के अंदर। इस्लामाबाद के डोमेन का मैं बार बार जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि park view city Islamabad zero point से हार्डली टेन टू फिफ्टीन मिनट की ड्राइव पे है। अगर आप कंपैरिजन में जाएं तो आप जी थर्टीन को कंपैरिजन में देख सकते हैं, तकरीबन पंद्रह मिनट ही लगते हैं जी थर्टीन से जीरो पॉइंट आने के लिए। जी थर्टीन से आपको ऐसा कोई लैंडस्केप नहीं मिलता, कोई व्यू ऐसा नहीं मिलता, लेकिन वहाँ पे आपको प्लॉट की प्राइसेस जो हैं वो बहुत डिफरेंट मिलती हैं। नाउ बैक टू प्राइसेस के प्राइसेस क्या बनती है park view city block A में। अगर यहाँ पे आप पाँच मरला के प्लॉट को सिर्फ कंपेरिजन के तौर पर देखते हैं तो जी थर्टीन में अगर आप चार मरला का प्लॉट देख लें और यहाँ पे पाँच मरला का प्लॉट देख लें तो दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। डिफरेंस इस तरह से बनता है कि जी थर्टीन में चार मरला का प्लॉट आपको एक करोड़ अस्सी लाख से लेके दो करोड़ पच्चीस लाख के दरमियान मिलता है एवरेज प्लॉट चार मरला, जिसकी ख़ास ऐसा कोई विसिनिटी में, कोई लैंडस्केपिंग में कोई आपको पहाड़ नज़र नहीं आते या ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आती, लेकिन फिर भी वहाँ पे आपको एक करोड़ अस्सी लाख से सवा दो करोड़ की प्राइस पे करनी पड़ती है। अगर आप सवा दो करोड़ को डिवाइड करें चार से तो आपके पास आंसर आता है तकरीबन साढ़े छप्पन लाख रुपया पर मरला। अब आते हैं पार्क व्यू सिटी के Block A में, तो Block A में आपको प्लॉट जो मिलता है that is around eighty five lakh rupees to one point zero five crore, यानी पचासी लाख से लेके एक करोड़ पाँच लाख के दरमियान में आपको यहाँ पे पाँच मरला का प्लॉट मिलता है। पर मरला कॉस्ट अगर आप देखना चाहते हैं, एक करोड़ पाँच लाख को डिवाइड कर लें आप पाँच से, तो आपके पास आता है इक्कीस लाख, यानी तकरीबन आपको हंड्रेड फिफ्टी परसेंट लो रेट पे वो लैंडस्केप मिल रहा है जो इस्लामाबाद में आमतौर पे सिर्फ लोगों की ख्वाहिश होता है। मैं वजह ये ख्वाहिश इसलिए कह रहा हूँ कि आपको इस्लामाबाद में ऐसी लैंड बहुत कम मिलती है कि जहाँ पे इस तरह का लैंडस्केप बनता हो, क्योंकि वहाँ पे ऐसी पहाड़ों के दरमियान में ज़मीन नहीं होती और जो ज़मीन होती है वहाँ पे डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो park view city block A में जितने प्लॉट्स हैं तमाम के तमाम प्लॉट्स फुली डेवलप्ड हैं, फुली पोजेशनेबल हैं और अराउंड फिफ्टी परसेंट प्लॉट ऐसे हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन भी हो चुकी है। यानी कि अगर आपको फिजिकली फुटेज देख रहे हैं as of eleventh of May twenty twenty three, तो आपको यहाँ पे फिफ्टी परसेंट प्लॉट्स पे आपको फैमिलीज़ भी नज़र आएंगी। अराउंड कह लें एक सौ तेईस प्लॉट थे अगर टोटल, तो बीच में जो पचास से साठ घर तो आपको फिजिकली वहाँ पे नज़र आते हैं। अगर हम बात करें कि किन साइज़ के प्लॉट्स अवेलेबल हैं, यहाँ पे छब्बीस बाई पैंतालीस अगर स्क्वायर यार्ड्स में बात करें अराउंड one twenty eight square yards, इसके अलावा दूसरा साइज़ यहाँ पे बनता है थर्टी बाई सिक्सटी, जिसे सात मरला भी कहते हैं और आठ मरला भी कहते हैं। इसके अलावा तीसरा साइज़ जो बनता है वो दस मरला का साइज़ बनता है। कुछ प्लॉट दस मरला के पैंतीस बाई सत्तर, थर्टी फाइव इंटू सेवेंटी, और कुछ प्लॉट्स ऐसे हैं जो पैंतीस बाई साढ़े बहत्तर, thirty five into seventy two point five के प्लॉट्स हैं, जो कि तमाम के तमाम प्लॉट्स डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। और आपको तमाम प्लॉट्स पे आपको यानी कि तमाम प्लॉट्स मुराद है पाँच मरला, सात मरला और दस मरला के तमाम कैटेगरी के प्लॉट्स पे कंस्ट्रक्शन भी हुई हुई नज़र आती है और कंस्ट्रक्शन हो भी रही है। इसके अलावा पार्क व्यू सिटी में अगर ये जो प्लॉट्स इतनी इन्वेंट्री है, ये तमाम की तमाम इन्वेंट्री सिर्फ कैश पे अवेलेबल है। यहाँ पे इंस्टॉलमेंट प्लान पे ये वाले प्लॉट्स अवेलेबल नहीं है। इंस्टॉलमेंट पे अगर प्लॉट खरीदना चाहते हैं तो आपके पास ओवरसीज़ ब्लॉक का ऑप्शन है, इसके अलावा आपका हिल स्टेट का ऑप्शन है, गोल्फ का ऑप्शन है, गोल्फ स्टेट का। इसके अलावा यहाँ पे आपको बाकी जितने प्लॉट्स मिलते हैं तमाम के तमाम प्लॉट्स कैश में मिलते हैं। जे ब्लॉक में भी आपको कुछ प्लॉट सोसाइटी की तरफ से भी इंस्टॉलमेंट पे लॉन्च किए गए हैं और एफ ब्लॉक में भी कुछ प्लॉट्स इंस्टॉलमेंट अवेलेबल हैं, बट वो इंस्टॉलमेंट प्लान सिर्फ वन ईयर का है, ट्वेंटी फाइव परसेंट डाउन पेमेंट के साथ। तो ये था पार्क व्यू सिटी का ओवरऑल इन जनरल व्यू। अब जो इंस्टॉलमेंट पे Block A में चीज़ अवेलेबल है, यानी कि अगर आप अपनी फैमिली को मूव करना चाहते हैं और आपके पास बजट नहीं है कि आप एक करोड़ रुपये का पाँच मरला का प्लॉट बाई कर सकें, तो आपके पास दूसरा ऑप्शन ये आता है कि आप टेरेसेस अपार्टमेंट में आप अपना अपार्टमेंट बुक कर सकते हैं, जहाँ पे आपको twenty five thousand rupees per square feet से आप एक अच्छा अपार्टमेंट अपने नाम पे बुक कर सकते हैं इसी सरीन एनवायरनमेंट में। अगर हम बात करें कि ओवरऑल यहाँ पे कितनी फैमिलीज़ मूव हो चुकी हैं, तो अराउंड कह लें कि पचास से साठ फैमिलीज़ ऐसी हैं जो park view city block A में प्रॉपर रिहाइश पजीर हैं। मैं बाद में मैप पे भी एक्सप्लेन कर दूंगा चीज़ें। इस पूरी बात बताने का मकसद ये, अगर आपको इस्लामाबाद डाउनटाउन यानी कि जीरो पॉइंट से नियरेस्ट विसिनिटी में रहना चाहते हैं कम पैसों में, क्योंकि इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी बहुत एक्सपेंसिव है, स्पेसिफिकली जीरो पॉइंट के डोमेन में अगर आप देखें तो जीरो पॉइंट के सराउंडिंग में जो सेक्टर एरियाज़ बनते हैं तो वहाँ पे तकरीबन आपको प्लॉट मिलता है कनाल का पच्चीस करोड़ से लेकर पैंतीस करोड़, यानी एक करोड़ से लेकर डेढ़ करोड़ पर मरला आपको रेजिडेंशियल प्लॉट मिलता है। अगर आप सिर्फ इक्कीस लाख पर मरला के हिसाब से रेजिडेंशियल इन्वेंट्री बाय करना चाहते हैं और वो भी उसी सरीन इन्वायरमेंट में, यानी इस्लामाबाद के बिल्कुल नज़दीकी, जहाँ से आपको नियर बाय स्कूल, हॉस्पिटल और यूनिवर्सिटी की एक्सेस अवेलेबल है तकरीबन टेन मिनट्स की ड्राइव पे, तो आपके लिए park view city best option बनता है। ये थी ओवरऑल पार्क व्यू सिटी की ओवरऑल हिस्ट्री और Block A की स्पेसिफिकली मैंने चीज़ें एक्सप्लेन कर दी। बाकी मैं चीज़ें आपको मैप एक्सप्लेन करता हूँ कि park view city block A में कौन सी इन्वेंट्री है, किस तरह के प्लॉट्स हैं और बाकी तमाम चीज़ें मैप पर बात करते हैं। स्क्रीन पे पार्क व्यू सिटी का मास्टर प्लान देख सकते हैं। स्पेसिफिकली आज की वीडियो जिस ब्लॉक के हवाले से हैं या जिस सेक्टर के हवाले से हैं वो ये वाला ब्लॉक बनता है। अब इस ब्लॉक में जैसे कि पहले आपको वीडियो में जिक्र किया था कि तीन तरह के प्लॉट्स बनते हैं, तो इसमें लिमिटेड सी इन्वेंट्री है तीस बाई साठ के प्लॉट की, सबसे कम इन्वेंट्री, और एक प्लॉट है यहाँ पे चालीस बाई साठ का, बाकी तमाम प्लॉट तीस बाई साठ के बनते हैं। अब अगर काउंट करें तो plot number nineteen to plot number seventeen ये बनते हैं थर्टी बाई सिक्सटी, सात मरला, यहाँ पर आठ मरला भी कह सकते हैं। और यहाँ पे जितने रोड्स हैं वो फिफ्टी फीट वाइड हैं। टोटल दो तो स्ट्रीट्स हैं, अब तीन स्ट्रीट्स कह लें, तीन स्ट्रीट्स हैं, तीनों फिफ्टी फीट वाइड हैं। और इन स्ट्रीट्स में टोटल अगर आप तीस साठ के प्लॉट की बात करें तो आपके टोटल प्लॉट जो बनते हैं वो बनते हैं आठ प्लॉट। अगर आप बात करें इसके दस मरला के प्लॉट, दस मरला पैंतीस बाई सत्तर, तो आपके आठ प्लॉट इस इस सीक्वेंस में बनते हैं सिक्सटी फीट रोड पे, और आपके तकरीबन एक सौ आठ नंबर से लेके वन ट्वेंटी थ्री तकरीबन आपके प्लॉट, यहाँ कह लें कि पंद्रह प्लॉट आपके इस एरिया में बनते हैं। बाकी प्लॉट यहाँ पे तमाम के तमाम प्लॉट एक सौ दस या एक सौ पाँच जितने प्लॉट बनते हैं बाकी वो तमाम के तमाम प्लॉट्स पाँच मरला के हैं। पाँच मरला प्लॉट की स्पेसिफिकली जिक्र करें तो यहाँ पे छब्बीस बाई पैंतालीस का साइज़ है, जो मैं वीडियो में पहले भी जिक्र कर चुका हूँ। और यहाँ पे पैंतीस बाई सत्तर के अलावा यहाँ पे कुछ प्लॉट्स, ये वाले जो प्लॉट हैं, ये वाली जो स्ट्रीट बनती है मेन रोड पर, मेन रोड से मुराद है ये सिक्सटी फीट रोड है, इसलिए इसको मेन रोड ही कहते हैं। तो इस रोड पे जितने प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं वह thirty five by seventy two point five nine यानी कि पैंतीस बाई साढ़े बहत्तर के प्लॉट, यानी दस मरला से थोड़ा साइज़ बड़ा ही बनता है, तो बड़ा ही ऑप्टिमल अच्छा साइज़ बनता है प्लॉट्स के हिसाब से, क्योंकि फिफ्टी फीट रोड स्ट्रीट है तो आपको उसका एडवांटेज तो डेफिनेटली सबसे ज़्यादा है। और सबसे बड़ी बात है पार्क व्यू सिटी का थ्री सिक्सटी व्यू, अगर आप थ्री सिक्सटी में देखना चाहते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसकी चार साइड्स एक्सप्लेन कर दूँ। इसके अगर आप नॉर्थ साइड पर देखें, पहले मैं मैप को थोड़ा सा लाइट कर दूँ ताकि आपको मैं चीज़ें ज़्यादा क्लियर कर सकूँ। अगर आप इसकी नॉर्थ साइड पे देखते हैं तो यहाँ भी आपके पहाड़ी सिलसिला पूरा, यहाँ पे अगर आपने वीडियो में पूरा डिटेल से देखा है कि यहाँ पे पूरे सिर्फ ना यहाँ आपको ग्रीनरी ही नज़र आती है, यानी लश ग्रीन व्यू मिलता है यहाँ से इस एरिया से। तो नॉर्थ साइड में यहाँ पे सिर्फ कुछ भी नहीं है ऐसा, यहाँ पे सिर्फ टेरेसेस अपार्टमेंट आते हैं नॉर्थ वेस्ट साइड पे कह लें इसको। अगर हम ईस्ट साइड पे देखें तो ईस्ट साइड पे प्रॉपर बाउंड्री वॉल के साथ आपको एक सेपरेट एंटिटी मिलती है, यानी पार्क व्यू सिटी के लेफ्ट साइड पे जो है पार्क व्यू सिटी की प्रीमिसेस नहीं है। अगर हम वेस्ट साइड पे देखें तो वेस्ट साइड पे जो है ब्लॉक बी बनता है। अगर हम बात देखें इसके साउथ साइड पे तो यहाँ पे इसके पार्क बनता है। अब एक सौ तेईस प्लॉट और टोटल ब्लॉक में और आपके बिल्कुल नियरेस्टली सबसे अच्छा पार्क भी मौजूद हो तो आपको इससे अच्छी विसिनिटी नहीं मिलती लिविंग के लिए, क्योंकि पार्क जो है वो अगर आप लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपको सबसे ऑप्टिमल एडवांटेज ये है कि आपके पास घर के नज़दीक पार्क है, आप शाम को वॉक के लिए भी जा सकते हैं, आप बिल्कुल गेट के बिल्कुल पास रहते हैं, ये आपका गेट है और गेट के बिल्कुल पास विसिनिटी में आपका घर है। और सबसे बड़ी बात कि आपको सबसे लिमिटेड घर मिलते हैं, यानी एक सौ तेईस घर कुछ भी नहीं है किसी ब्लॉक के लिए। आपको ब्लॉक के अंदर भी एक पार्क मिलता है और ब्लॉक के बिल्कुल सामने जो कह लें एक बड़ा पार्क है, जामिया पार्क कह लें या बड़ा ग्रैंड पार्क कह लें, वो मिलता है नियर बाय विसिनिटी में। अगर मैं डिस्टेंस काउंट करूँ बाकी अम्यूनिटीज़ से तो ये आपका डिस्टेंस बनता है अप्रॉक्सीमेट, ये पार्क सिटी Block A की विसिनिटी है, तो ये आपको अप्रॉक्सीमेट तीन सौ चालीस मीटर के डिस्टेंस पे आपको मिल जाती है ग्रैंड जामिया मॉस्क, मस्जिद अब्दुल अब्दुलरहमान। उसके अलावा पार्क तो बिल्कुल सामने वॉकिंग डिस्टेंस पे, यानी कि कह लें हार्डली कोई दस फीट का डिस्टेंस, दस मीटर का डिस्टेंस भी नहीं होगा, पाँच मीटर के डिस्टेंस पे आपको पार्क मिल जाता है। और बाकी आपको बिल्कुल साथ ही विसिनिटी में इंस्टॉलमेंट के ऊपर जो दिए गए अपार्टमेंट्स हैं वो भी मिल जाते हैं। तो Block A की सबसे अच्छी बात यह कि Block A में तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं वो पोजेशनेबल हैं, आप इन पे प्लॉट बाय करके डेफिनेटली डे वन से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये था पार्क व्यू सिटी का Block A. अब इससे एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि park view city block A से डाउनटाउन का डिस्टेंस, अब डाउनटाउन जो है वो बिल्कुल दुबई डाउनटाउन की तरफ से बन रहे हैं, जो सबसे अच्छा कमर्शियल होगा इस्लामाबाद की प्रीमिसेस में मेरे ख्याल में डाउनटाउन ही होगा, क्योंकि डाउनटाउन को बहुत अच्छे तरीके से उसकी लैंडस्केपिंग को बहुत अच्छा प्लान किया गया है। तो उसका डिस्टेंस भी मेजर कर लेते हैं ये Block A से।
Block A से अगर देखें आप, सॉरी मैं पाथ ड्रॉ कर देता हूँ, ये Block A से अगर आप देखें ये रोड है जो डायरेक्टली जाता है, ये मेन रोड ही काउंट होता है पार्क सिटी का। अगर आप डाउनटाउन के डिस्टेंस को देखें तो अप्रॉक्सीमेट 1.73 किलोमीटर पे आपको दुबई डाउनटाउन की तरफ पे एक बहुत ही बड़ा मरकज़ मिलता है, जहाँ पे सेंटर में बहुत ही बड़ा आप कह लें कि लेक होगा और सराउंडिंग पे एक अच्छी बिल्डिंग्स होंगी जो कि 360 व्यू में बहुत ही शानदार व्यू होगा। डांसिंग फाउंटेन भी होगा इस लेक में, तो डेफिनेटली ये सबसे प्राइम प्रॉपर्टी बनती है Block A के अंदर, जहाँ पे आप डे वन से प्लॉट परचेज़ करके अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा बिल्कुल नियरेस्ट विसिनिटी में अगर किसी बड़ी सोसाइटी की बात करें तो आपको ये पार्क सिटी की नियरेस्ट विसिनिटी में इस साइड पे बहरिया एनक्लेव, और अगर बात करें बिल्कुल नियरेस्ट विसिनिटी में डाउनटाउन इस्लामाबाद भी आप जा सकते हैं। यानी कि ये Block A है और ये आपका ज़ीरो पॉइंट इस्लामाबाद है, तो आप ऑटोमेटिकली अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तमाम का तमाम पब्लिक रोड जो हैं वो ईजिली एक्सेसिबल हैं park view city Islamabad से। और अभी तो सबसे अच्छी बात यह है कि जो पार्क रोड है चक शहजाद में, उसका सी डी ए की तरफ से थ्री लेन यानी कि ड्यूल कैरेज वे को थ्री लेन करने के लिए प्रॉपर अनाउंसमेंट हो चुकी है और उसका टेंडर भी आउट हो चुका है। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात है। और रिसेंटली अमार चौक को अगर आपने आप चक शहजाद की तरफ से आपका कम्यूट है तो अमार चौक को बहुत ही अच्छे तरीके से डिज़ाइन करके वहाँ पर एक ओवरहेड ब्रिज और एक अंडरपास भी बना दिया गया है। तो ये है पार्क व्यू सिटी खास बात। और स्पेसिफिकली Block A में अगर आप प्लॉट परचेज़ करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर राब्ता ज़रूर करें। Well viewers, this was it from today. अगर आपको पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद में बुकिंग के हवाले से फ्रेश बुकिंग अगर आप चाहते हैं, इंस्टॉलमेंट प्लॉट प्लॉट बाय करना चाहते हैं, अगर इसके अलावा आप कैश पे प्लॉट बाय करना चाहते हैं या आप टेरेसेस अपार्टमेंट बाय करना चाहते हैं या आप कमर्शियल प्लॉट बाय करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें www.makaansolutions.com। या अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को Subscribe करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।